नमस्कार साथियों, फिर से आपका हार्दिक स्वागत। बच्चों अपने पास टॉपिक आप Ruby laser, एक आपके पास आएगा हीलियम नियॉन लेजर। इन दोनों में से एक एग्जाम में क्वेश्चन फिक्स आएगा सौ प्रतिशत, ठीक है ना। जैसे अपने पास Ruby laser, इसका डायग्राम सामने बना हुआ है। इसमें क्या होती है, कांच की नली होती है। उस कांच की नली के अंदर एक रूबी छड़ लगी होती है, बेलनाकार टाइप की। इस रूबी छड़ की जो लंबाई है वो लंबाई तो कितनी होती है भाई, पाँच सेंटीमीटर, और इसका जो व्यास होता है वो कितना होता है, एक सेंटीमीटर। और किसकी बनी होती है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की। ये तो होता है श्वेत, लेकिन इसमें क्रोमियम आयन जो होता है इसको मिलाया जाता है, जिसके कारण इसका जो कलर है वो कलर कैसा हो जाता है, गुलाबी। कैसा हो जाता है, गुलाबी। इसलिए इसको गुलाबी छड़ भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, गुलाबी छड़ भी कहा जाता है, क्योंकि एक सक्रिय माध्यम की तरह काम करता है, ठीक है ना। इसके चारों तरफ ये अन्य एक कांच की नली लपेटी होती है सर्पिलाकार में, जिसमें जीनोन गैस भरी होती है, जिसको अपन विसर्जक नली कहा जाता है। सबसे पहले क्या करते हैं, इस नली के ऊपर अपन क्या करते हैं, हाई वोल्टेज अप्लाई करते हैं। जैसे हाई वोल्टेज अप्लाई होगा तो जीनोन के जो आयंस हैं वो क्या होंगे, टूटेंगे। टूटेंगे तो क्या होगा, विसर्जन उत्सर्जन होगा। विसर्जन का मतलब होता है कि यहाँ पर विद्युत विसर्जन होगा, चिंगारियां उत्पन्न होंगी, और वो चिंगारियां किसके ऊपर आपतित होंगी, इस रूबी छड़ के ऊपर आपतित होंगी। तो क्या होगा, ये जो क्रोमियम आयन है उस ऊर्जा को क्या करेगा, अवशोषित करेगा और हाई एनर्जी में जाएगा। और हाई एनर्जी में जाएंगे तो इसके जो कण हैं वो क्या करने लगेंगे, गति करने लगेंगे। लेकिन इस रूबी छड़ के दोनों ओर दो पृष्ठ लगे होते हैं, एक यहाँ पर लगा होता है, एक यहाँ पे लगा होता है। ये पूर्ण परावर्तक पृष्ठ होता है, जबकि ये क्या होता है, आंशिक परावर्तक पृष्ठ होता है, ठीक है। अब यहां से जब वो टकरा के जाएगा वापस परावर्तित होके चला जाएगा, लेकिन यहाँ पर पूर्ण परावर्तक नहीं होगा, क्या होगा, कुछ कम परावर्तक होगा, आंशिक परावर्तक होगा, ठीक है। उस आंशिक परावर्तक के कारण क्या होगा, आपके पास जो ये कण है या विकिरणें उत्सर्जित हो रही है वो बार-बार क्या होगा, उसका परावर्तन होगा। और बहुपरावर्तन के कारण हमेशा क्या होता है भाई, तीव्रता के मान में क्या होती है? वृद्धि होती है। क्या होती है? तीव्रता के मान में क्या होती है? वृद्धि होती है। लेकिन एक स्थिति ऐसी आएगी कि जब ये सभी जो कण हैं वो समांतर गति करने लग जाएंगे तो इस छड़ के इस वाले भाग से बाहर निकलेंगे और किस पर दिखाई देंगे आपके पास? पर्दे के रूप में, और पर्दे के ऊपर दिखाई देंगे एक लेजर पुंज प्राप्त होगा जिसको अपन लेजर प्रकाश बोलते हैं। ठीक है, अब इसकी जो कार्यविधि है, कार्यविधि आपके पास क्या है? अब ध्यान रखना, क्रियाविधि में आपके पास अगर ये डायग्राम सही बनाया आपने तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे, अगर डायग्राम सही नहीं बनाया तो आपको पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। इसमें मैंने अलग-अलग ऊर्जा स्तर बना रखे हैं, E one, E two, E three और ई फोर। ठीक है भाई, आप सबसे पहले क्या करते हैं, जैसे ही आपके पास उस एक्स जीनोन विसर्जन नली थी उससे जो विकिरणें उत्सर्जित होंगी उससे आयन क्या करेंगे, ऊर्जा को ग्रहण करेंगे, और ऊर्जा को ग्रहण करके कुछ तो किस में जाएंगे, ई फोर में, और किस में जाएंगे, ई थ्री में, यानी कि उच्च ऊर्जा स्तर में चले जाएंगे। जैसे उच्च ऊर्जा स्तर में जाएंगे तो वहां पर इनका जीवन काल कितना होता है भाई, दस की घात माइनस आठ सेकेंड। तो यहां पर कितनी देर रुकेंगे, दस की घात माइनस आठ सेकेंड। उसके बाद में क्या होगा, स्वतः उत्सर्जन होगा। स्वतः उत्सर्जन होगा तो कुछ ऊर्जा को उत्सर्जित करके किसमें चले जाएंगे, ऊर्जा स्तर ई टू में, जिसको बोलते हैं मित स्थायी ऊर्जा स्तर। क्या बोलते हैं इनको, मित स्थायी ऊर्जा स्तर। अब यहां पर जो इनका जीवन काल होता है वो यहां पर जीवन काल इनका होता है दस की घात माइनस चार। कितना होता है, दस की घात माइनस चार सेकंड, यानी कि इसकी तुलना में देखा जाए तो दस की घात प्लस पांच सेकंड ज्यादा, बहुत ज्यादा। तो यहां पर क्या होगा, लगातार ऊर्जा के मान में, ओ सॉरी कणों के मान में वृद्धि होगी और आपके पास कौन सी स्थिति प्राप्त होगी भाई, जनसंख्या प्रतिलोमन। क्या होगी भाई, जनसंख्या प्रतिलोमन। और इस जनसंख्या प्रतिलोमन के पश्चात छह हजार नौ सौ तिरालीस एंगस्ट्रॉम वाली जो विकिरणें हैं उनको उत्सर्जित करके जो आपका परमाणु है वो परमाणु अपने मूल अवस्था स्तर में आ जाता है। तो आपके पास अगर डायग्राम सही है तो आपकी क्रियाविधि को पढ़ता भी नहीं है एग्जामिनर, आपको सीधे ही नंबर मिल जाते हैं। अगर आपने डायग्राम गलत बना दिया ये ऊर्जा आरेख तो आपको नंबर भी कट जाएंगे। तो इस प्रकार ये Ruby laser का जो टॉपिक अपना कंप्लीट होता है, और ध्यान रखना एग्जाम में ऐसे की ऐसे आता है ये, ठीक है भाई।